नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel electric JNP पे स्वागत है। एक बार फिर हाजिर हूँ नए वीडियो के साथ और आज की वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे fridge stabilizer बनाने के बारे में। तो आज की वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप fridge ka stabilizer कैसे बना सकते हैं। तो इसकी जानकारी पूरी वीडियो में हम देंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं बता दूं कि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें। कोई भी जवाब हो सुझाव हो तो कमेंट में लिखना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये 500 वाट का stabilizer है, जिसे हम fridge वाला stabilizer भी बोलते हैं। और अगर मैं इसकी कैपेसिटी की बात करूँ तो ये 500 वाट का है। हालांकि ये fridge की stabilizer है, ये fridge के लिए यूज होता है 500 वाट का stabilizer. तो इसी को आज हम बनाएंगे। और हमारे पास एक ये stabilizer आया हुआ था, तो इसका transformer जो कि ख़राब हो गया था और transformer के साथ साथ इसके सर्किट भी ख़राब हो गए थे। तो अभी इस वीडियो में अभी हम सर्किट को भी चेक करेंगे, देखते हैं हमारा सर्किट सही है कि ख़राब। तो देख सकते हैं ये 500 वाट का stabilizer है और ये दो रिले का stabilizer है जो कि automatic stabilizer है। तो इसी को आज हम बनाएंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसमें कोर को भर लेते हैं, जिसे हम पत्ती भी बोलते हैं। तो पत्ती भरने का तरीका जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने बताया था, तो उसी तरीके से हम इसमें भरेंगे। तो चलिए हम इसको कोर को भरते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ये कोर है जो कि देख सकते हैं, इसे हमने नट बोल्ट से टाइट कर दिया था। और ये है stabilizer जो कि 500 वाट का है। तो इसी को हम आज बनाएंगे इस वीडियो में, एक बार खोल के दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सर्किट रखा हुआ है इसमें, और देख सकते हैं ये मीटर है और यहाँ पे ये सर्किट है। तो इसी सर्किट से ये stabilizer कंट्रोल होता है, ये transformer को कंट्रोल करता है। तो ये सर्किट देख सकते हैं यहाँ पे ये रिले जो कि जला हुआ लग रहा है, तो इसको हम चेक करेंगे। तो पहले हम transformer में कॉयल को भर ले, पत्ती को भर लेते हैं। तो देख सकते हैं, तो देख सकते हैं यहाँ पे उसी तरीके से हम इसमें कोर को भरेंगे जैसा कि पिछली वीडियो में मैंने दिखाया था आपको। तो सेम तरीका रहेगा। बस देख सकते हैं यहाँ पे एक पत्ती जो है राइट साइड से डालेंगे, एक पत्ती लेफ़्ट साइड से। तो उसी तरीके से हम इसको भर लेते हैं। तो चलिए हम इसको फटाफट भर लेते हैं ताकि वीडियो लंबा ना हो, क्योंकि ऐसे जो है भरने में इसको थोड़ा टाइम लगेगा। तो हम इसको भर के आपको दिखाते हैं। तो चलिए दिखाते हैं आपको।
तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने transformer को जो है इसमें पत्ती जो कंप्लीट कर लिया है, इसमें आई और ई दोनों भर लिए हैं। तो ये क्लैंप है, देख सकते हैं ये टूटा हुआ है, तो इसको हम नहीं लगाएंगे, इसमें दूसरा क्लैंप लगाएंगे, देख सकते हैं। तो ये इसी तरीके से हम इसको लगाएंगे। हालांकि ये टूटा हुआ है तो हम इसके बदले में दूसरा क्लैंप लगाएंगे। तो ये नट बोल्ट है, तो इस नट बोल्ट से हम टाइट करेंगे अच्छे तरीके से। जैसा कि पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था कि क्लैंप को बहुत अच्छे तरीके से टाइट करना होता है, तो हम उसे अच्छे तरीके से टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास ये दूसरा क्लैंप है, तो इसी को लगाएंगे। तो देख सकते हैं इस क्लैंप में जो बॉडी में टाइट किया जाता है तो पॉइंट ये टूटा हुआ है, तो इसीलिए हम इसको नहीं लगाएंगे। इसमें देख सकते हैं ये टाइट करने वाला लगा है, तो इसी को हम लगाएंगे इस क्लैंप को। तो इसको हम लगाने का तरीका देख सकते हैं, उसी तरीके से हम लगाएंगे इस साइड भी, तो देख सकते हैं। और उसके बाद हम इसे नट बोल्ट से टाइट कर लेंगे अच्छी तरीके से, क्योंकि transformer टाइट रहेगा अच्छी तरीके से तभी सही से ये वर्क करेगा, नहीं तो ये इसमें हमिंग की आवाज़ और हीटिंग का चांस इसमें ज़्यादा होता है। तो इसको हम लगा के अच्छे से टाइट कर लेते हैं। तो देख सकते हैं transformer को हमने इसमें क्लैंप अच्छे तरीके से टाइट कर लिया है नट बोल्ट से। यहाँ पे आप देख सकते हैं, ताकि हमारा ये जो है कोर अच्छे तरीके से टाइट हो जाए। तो transformer को हम इसमें फिट करेंगे, देख सकते हैं transformer को हालांकि हम इस साइड से हम फिट करेंगे, तो इसी तरीके से हम इसमें टाइट कर लेंगे अच्छे तरीके से नट बोल्ट से। उसके बाद हम इसके connection करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम इसी तरीके से इसमें transformer को लगा लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं transformer को हमने नट बोल्ट से टाइट कर लिया है अच्छी तरीके से, ताकि हमारा transformer हिले डुले ना। यहाँ पे हमने मीटर को भी इसमें नट बोल्ट से टाइट कर दिया है और देख सकते हैं अब इसकी हम wiring को करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसमें हमने सोल्डर को निकाल लिया है, क्योंकि इसे हम सोल्ड करेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं हमने सर्किट का connection कर लिया है, देख सकते हैं जो पुराना वाला सर्किट लगा हुआ था और उसी को हमने इसमें connection किया है, यहाँ पे देख सकते हैं। और हालांकि ये दो रीलों का stabilizer है जो कि 500 वाट का है, तो ये बेसिकली fridge के लिए यूज होता है। तो हम इसमें connection कर लिए हैं। अब हम इसको हम चेक कर लेंगे सीरीज से, देखते हैं पहले हमारा ये stabilizer सही से वर्क करता है कि नहीं। उसके बाद हम आगे हम वीडियो में आपको बताएंगे। तो इसको हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे जैसा कि देख रहे हैं एक रिले इसमें जला हुआ दिख रहा है, तो हम इसे चेक कर लेते हैं पहले।
तो चलिए हम इसे सीरीज़ में लगा कर टेस्ट कर लेते हैं। जैसा कि हर वीडियो में बताता हूँ, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट सामान को हमेशा पहले सीरीज़ में ही टेस्ट करते हैं तो हम इसे सीरीज़ में ही लगाते हैं। तो ये इनपुट आउटपुट की स्विच है, जैसा कि आपको पता ही होगा इसके बारे में, ये वोल्टेज देखने के काम में आता है। तो हम स्टेबलाइज़र को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं सीरीज़ में लगा के, देखते हैं हमारा स्टेबलाइज़र वर्क करता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम सीरीज़ में लगाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने सीरीज़ में जैसे ही लगाया, ये बल्ब ग्लो हो गया, यहाँ पे बल्ब जल रहा है। हालांकि स्विच से ऑन ऑफ करने पे ये बल्ब डायरेक्ट ही जल रहा है। तो यहाँ पे स्टेबलाइज़र भी हमारा कोई वोल्टेज शो नहीं हो रहा है, जैसा कि देख रहे हैं आप, और बल्ब भी डायरेक्ट जल रहा है। तो स्टेबलाइज़र को हम चेक कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे हमने इसके कनेक्शन को मिलाया और चेक किया तो इसमें कनेक्शन सारे सही थे। और यहाँ पे मेरे ख्याल से ये रिले फॉल्ट है, क्योंकि जब ये transformer शॉर्ट हुआ था तो ये रिले के कारण हुआ था, क्योंकि रिले जो है आपस में शॉर्ट हो गए थे, जिसके कारण से ये transformer हीटिंग हुआ है और इसी की वजह से ये transformer शॉर्ट हुआ है। तो इसके सर्किट को हम पूरा नया ही लगाएंगे, क्योंकि पुराना इसमें रिपेयर करने से कोई ख़ास ठीक नहीं होगा। हो सकता है इसका दूसरा रिले भी शॉर्ट हो, तो हम इसके नए लगाएंगे इसमें पूरे सर्किट को। तो हमारे पास ये दूसरा नया सर्किट है और यहाँ पे हम इसको देख सकते हैं, ये हमारे पास ये दूसरा नया सर्किट है। तो इसी को हम लगाएंगे, क्योंकि पुराना अगर हम लगाएंगे तो बाय the way ये दूसरा रिले भी शॉर्ट है, तो बाद में ये नहीं सही से वर्क किया तो कस्टमर के द्वारा इसमें शिकायत मिल सकती है। तो इसीलिए हम इसमें दूसरा लगाएंगे। तो वो चलिए हम इसे लगा लेते हैं। तो यहाँ पे हमने दूसरा लगा लिया और इसके कनेक्शन भी हमने किए हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे आप इसके कनेक्शन, हमने बहुत ही सिंपल तरीके से इसके कनेक्शन है। अगर आपके इसके कनेक्शन के बारे में अगर आपको जानना है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, मैं इस पर एक ड्राइंग बना के आपको वीडियो इस पर बना दूंगा और बहुत ही इजी तरीके से आप इसका कनेक्शन कर सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, हमने पूरे कनेक्शन को कर लिया है और ये पी सेट है जिससे हम वोल्टेज को एडजस्ट करेंगे। तो चलिए हम इसको चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसको एक बार लगा कर टेस्ट करते हैं सीरीज़ में। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने सीरीज़ में लगाया और इस बार हमारा बल्ब नहीं जला और देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही स्लो बल्ब जल रहा है।
और यहाँ पे देख सकते हैं वोल्टेज शो कर रहा है। तो देख सकते हैं हमारा stabilizer सही हो गया है। तो अब हम इसको मिला लेते हैं। जैसा कि हर वीडियो में बताता हूँ कि हम इसे stabilizer से मिलाते हैं, इसके वोल्टेज को कंट्रोल करते हैं। तो यहाँ पे हम इसके वोल्टेज को मिला लेते हैं और हमारा ये stabilizer सही हो गया है। जैसा कि अभी आपने देखा कि हमने सीरीज़ में लगाया तो हमारा ये जो है कि शॉर्ट बता रहा था और सर्किट को हमने चेंज किया। यहाँ पे देख सकते हैं सही से हमारा वर्क कर रहा है और इसको हम stabilizer से मिला लेते हैं। तो चलिए हम इसको मिला लेते हैं, उसके बाद इसके एलईडी के कनेक्शन कर लेते हैं। जैसा कि हर वीडियो में दिखाता हूँ, इसी stabilizer से हम मिलाते हैं हर stabilizer को, तो इसी से हम मिलाते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एलईडी का कनेक्शन हमने कर लिया है। एलईडी के एक पॉइंट को हमने न्यूट्रल से कनेक्ट किया है और दूसरे पॉइंट को रेजिस्टेंस के द्वारा आउटपुट की सप्लाई से कनेक्ट किया है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने न्यूट्रल से इसे टच किया है, हमारा न्यूट्रल यहाँ से है और इस मीटर तक आया हुआ है और इससे हम चेक करते हैं। तो यहाँ पे हमने लगा दिए stabilizer के प्लग को। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा एलईडी जल रहा है। तो इससे हम मिला लेते हैं stabilizer को। और अगर मैं बताऊं इस वीडियो में तो automatic stabilizer को इससे मिलाना ज़रूरी होता है, क्योंकि इससे हमारा पता चलता है कि हमारा auto cut automatic stabilizer कितने वोल्ट पे कट ऑफ करता है। तो इसी को हम मिला लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने stabilizer को अपने कंप्लीट कर लिया है और टाइट भी कर लिया इस ग्रुप को। तो अब हम इसे चेक कर लेते हैं एक बार और सीरीज में, तो देखते हैं हमारा stabilizer सही से चलता है कि नहीं। तो यहाँ पे हम सीरीज में इसको लगाएंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हल्की सी बल्ब ग्लो हुई है और यहाँ पे हमारा stabilizer देख सकते हैं चल रहा है। और अगर मैं इसको चेक कर लेते हैं, हम इसके आउटपुट वोल्टेज को देखते हैं हमारा आउटपुट वोल्टेज देता है कि नहीं। तो चेक करने का तरीका, हमने इसको सीरीज में लगाया है और सॉकेट के दोनों टर्मिनल को आपस में शॉर्ट करेंगे तो यहाँ पे हमारा बल्ब ग्लो होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा बल्ब जल रहा है, तो हमारा आउटपुट सप्लाई दे रहा है stabilizer. तो अगर आप लोग भी stabilizer के मिलाने के बारे में जानना चाहते हैं या किस तरीके से मिलाना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं इस पर एक वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा और अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने वीडियो में देखा कि हमने fridge वाला stabilizer को किस तरीके से बनाना है, इसके बारे में पूरी जानकारी दिया है। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा। और जैसा कि मैं बता दूं कि अगर आप लोग वीडियो को पूरा वॉच करेंगे तभी आपको समझ में आएगा, और अगर आप अधूरी जानकारी लेंगे या अधूरा वीडियो देख के अगर बनाने की कोशिश करेंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। तो अगर आप लोग वीडियो को पूरा देखते हैं तो भी आपको stabilizer बनाने के बारे में पूरी जानकारी मिल पाएगी।
तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और अगर आपको कुछ पूछना या कोई जवाब हो तो आप कमेंट में मुझे ज़रूर लिखिए। और अगर आपको कोई भी राय है या आपकी कोई जवाब है तो मैंने अपना ईमेल आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो आप चाहे तो मुझे ईमेल भी कर सकते हैं। तो दोस्तों फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।